Jai Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt and today we will be starting our uh, chapter which is boat work, boat pulling instructions. Introduction. देखो आपकी जो बोट है वो बहुत स्विफ्टली और बहुत इजीली पुल हो सकती है अगर जो पुलिंग ऑर्डर्स हैं या जो पुलिंग है वो सिंक्रोनाइज्ड है, मतलब एक प्रॉपर पैटर्न में है। जो आपका कॉक्सविन होता है वो रिस्पॉन्सिबल है कि आपका जो क्रू है वो एक साथ पुल करे और फटाफट पुल करे। कॉक्सिन मैंने आपको बताया था जैसे आपका गार्ड का या स्कॉट कमांडर्स होते हैं, तो ऐसे ही जो आपकी बोट में पुलिंग करते हैं वो आपका मतलब जो आपका बोट के कमांडर्स होते हैं तो उनको हम लोग कॉक्सविन बोलते हैं। वो आपका रिस्पॉन्सिबल है कि आपका जो बोट है वो फास्ट और करेक्ट मैनर में चले। तो अगले हैं आपके पुलिंग ऑर्डर्स। आपके पुलिंग ऑर्डर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको पता होने चाहिए, तो जस्ट do learn them. पहला है आपका ship your oars. Ship your oars, ये आपका ऑर्डर होता है कि आपका जो क्रचेस क्रचेस होते हैं जहाँ पे आपकी ओर फिक्स्ड होते हैं ताकि वो आपका बह ना जाए पानी में ही, तो उसके लिए वो आपका फिक्स होते हैं। तो ये आपका ऑर्डर होता है कि आप क्रचेस से अपने ओर्स को बाहर निकालो और रेडी हो जाओ पुल करने के लिए। सेकेंड है आपका शोव ऑफ। ये आपका ऑर्डर होता है कि आप अपने जो लूम्स हैं, ठीक है, उसको आप मतलब सीधे कर लो और मतलब रेडी हो जाओ, अगेन वही पुलिंग के लिए रेडी हो जाओ। फिर है आपका गिव वे टुगेदर। ये है कि जो इंटायर क्रू है वो एक साथ पुलिंग को स्टार्ट करे। फिर अगला आता है आपका ओर्स। ओर्स है कि सीज पुलिंग, मतलब आप भैया पुलिंग को रोक दो या रुक जाओ, धीरे पुल करो। फिर है आपका होल्ड वाटर। होल्ड वाटर आपका ऑर्डर है जो आपका रिड्यूस करता है या रोकता है जो आपका वे है बोट का, ठीक है, बाय। अच्छा देखो इसके अंदर हम क्या करते हैं ना, जो ओर्स है आपकी उसको आप राइट एंगल्स में डाल देते हो पानी के अंदर और ब्लेड्स को डाल देते हो पानी में। इससे ये होता है कि आपकी बोट ना रुक जाती है जल्दी। फिर आपका आता है स्ट्रोक टुगेदर। ये है कि अगर जैसे कोई आगे पीछे कर रहा है, ठीक है, तो आप कॉक्सविन बोल सकता है आपसे कि एक साथ आप लगाओ, ठीक है, एक साथ स्ट्रोक करो। फिर है बैक टुगेदर। ये है आपका ऑर्डर कि आप पुलिंग की बजाय जो लूम्स है ना उसको आप बैक की तरफ पुश करो। फिर है ईजी ऑल। ये आपका ऑर्डर है कि आप थोड़ा हल्के हल्के धीरे धीरे करो, ठीक है, पुल, जिससे आपका जो बोट है उसकी जो स्पीड है वो कम हो जाए। और अगर जो बोट है ये आपका टर्न हो गई है, is the boat is being turned the order, okay, कि मतलब अगर आपका बोट टर्न हो गई है तो आप ईजी स्टार बोट का ऑर्डर भी दे सकते हो। फिर आपका माइंड your ओज, इसका मतलब ये है कि जितने भी क्रू में जितने भी मेंबर्स हैं वो आ, मतलब ध्यान रखें और कोई ऑब्स्ट्रक्शन को ना आने दें अपने रास्ते में। फिर अगला है आपका आईज इन द बोट. ये आपका एक ऐसा ऑर्डर है जो आपका क्रू को आ, बताता है कि भैया कहीं और मत देखो और अटेंशन अपना ड्यूटीज़ पे पे करो, जो आप कर रहे हो उस पर अपना ध्यान दो। फिर है आपका बो। ये एक ऑर्डर है जिससे आपका जो बो मैन है बोमैन आपका होता है जो सबसे लास्ट में बैठता है, ठीक है, तो सबसे लास्ट वाला बंदे को हम बोमैन बोलते हैं। तो उसका ना एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क होता है बोट को टर्न करने में, कि जो आपका बोमैन है ये अपना ओर को मतलब रेडी रखे, ठीक है, अपनी मतलब ओर को अपना रेडी रखे आगे को मतलब काम करने के लिए। फिर आपका आता है बोट या ओर्स। ये आपका ऑर्डर है जो आपका जो ओर्स है उनको अनशिप करो क्रचेस से और उनको मतलब वापस फिक्स कर दो उसकी जगह पे, मतलब क्रचेस को वापस मतलब बंद कर दो ओर्स को जगह पे। फिर आपका आता है कि जो पुलिंग बोट में जो एसेंशियल है, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो वो आपके हैं plugs, oars, crutches, stretches, rudder, yoke, painter, towing, special gear. Steer या मैनिंग ऑफ द बोट की कैसे आपका ऑर्गेनाइज होती है बोट। पोर्ट साइड आपका होता है लेफ्ट साइड और जो स्टारबोर्ड साइड है वो आपका होता है राइट साइड। तो आपका जो पोर्ट साइड है उसमें थ्री बंदे बैठते हैं और जो स्टारबोर्ड साइड है उसमें दो बैठते हैं। अगर आपका जो पोर्ट साइड पुल करती है तो जो बोट है आपका वो ऑब्वियसली आपका लेफ्ट टर्न कर जाती है, और अगर स्टारबोर्ड साइड का जो क्रू वो पुल करते हैं तो आपका जो बोट होती है वो आपकी राइट तरफ टर्न कर जाती है। जितना भी क्रू है वो फेस करता है कॉक्सविन की तरफ और कॉक्सविन सामने उन लोगों की तरफ फेस करता है। इंस्ट्रक्शंस क्या है या प्रिकॉशंस क्या है पुल करते हुए, देखना है कि आपका जो बोट है वो क्लियर पानी है, मतलब सामने वर्क कर रहे हैं, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम्स उसमें ना हो वाटर के अंदर। एडिक्वेट नंबर ऑफ क्रचेज और ओर्स हैं हमारे पास स्पेयर बोट्स के साथ साथ, स्पेयर भी होना चाहिए साथ में। See you can have a look at here, जो आपका ये ब्लू कलर का जिसने पहना है life jacket, this is the girl जो आपकी कॉक्सविन है, and the other people are pulling. और जो ये बड़े बड़े आपको दिख रहे हैं ना, that they are your oars. और आप ध्यान से देखो, आपको यहाँ पे एक वाइट कलर का दिख रहा होगा जिसके अंदर फंसा हुआ है ओर, ताकि वो पानी के अंदर ना चला जाए। तो ये आपके क्रचेज होते हैं। तो लाइफ जैकेट होनी चाहिए पूरे क्रू के अंदर कि in case some mishappening happens तो भैया आप यू आर गेटिंग प्रोटेक्टेड। फिर आपको बोट प्लग का ध्यान देना है, फर्स्ट एड किट भी होनी चाहिए। इंस्ट्रक्शन क्या है बोट पुलिंग के, जब आपका uh, जो बोट है वो आपकी पुल होती है uh, और जो होल्ड वाटर है ये आपका पूरा एक स्ट्रोक देने के बाद ही ऑर्डर दिया जाता है, और इस टाइम पे सारे आपके ओर्स पानी के अंदर होते हैं। जो लाउड हेलर, ड्रिंकिंग वाटर और sufficient rope, bailer, anchor, life buoy और बोट हुक की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए बोट में। स्विमर और फिजिकली फिट पीपल ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसके अंदर। फिर जो आपका लोकल वेदर है और टाइडल कंडीशंस हैं कि अगर आप सी में कर रहे हो तो you need to know the tidal conditions, तो उसकी नॉलेज होनी चाहिए। ये नहीं कि कभी भी बोट को लेके निकल लिए अपना बोट पुलिंग करने के लिए, ऐसा नहीं है। फिर रडर, टिलर और जो टोविंग बोलार्ड है उसको प्रॉपरली आपको सिक्योर करना है। कंक्लूजन, आपका जो वेलर है उसमें कॉक्सन होता है और फाइव पुलर्स का एक क्रू होता है। जो पुलिंग है वो सिंक्रोनाइज्ड होती है कॉक्सविन के द्वारा हेल्प, जो ऑर्डर्स हैं आपके उनकी हेल्प से। जितने भी सी मैन हैं और पुलर्स हैं उनको पता होना चाहिए ऑर्डर्स फॉर पुलिंग। ऐसा नहीं है कि कॉक्सविन बेचारा बोले जा रहा है और you don't know कि क्या मतलब है इसका, तो आप पूरी नॉलेज लेने के बाद ही आप उसमें उतरते हो बोट पुलिंग करने के लिए। So this was all in this lecture. Uh, see you in the next lecture. Till then, you are having any queries or anything to ask, you can comment in the section below. I will try to hear them out. Till then, take care. Jai Hind.